दोस्तों, आज की हेयर प्रॉब्लम सीरीज में बात सिबोरिक डर्मेटाइटिस की, एक ऐसी बीमारी जो बहुत ही परेशान करने वाली है, जो बालों को भी नुकसान करती है, स्कैल्प को भी नुकसान करती है और पेशेंट को बहुत इरिटेट भी करने का काम करती है। बने रहिए मेरे साथ, जानते हैं सारी बातें सिबोरिक डर्मेटाइटिस के बारे में। दोस्तों, सिबोरिक डर्मेटाइटिस यानी एक ऐसी बीमारी जो सिबोरिक ग्लैंड्स की हाइपर एक्टिविटी के कारण ज़्यादा होती है। इसके अन्य और भी कारण हैं, वो सब जानेंगे और आज के वीडियो में जानेंगे ये कितनी प्रकार की होती है, इसके सिम्टम क्या-क्या होते हैं और बहुत सारी ऐसी बातें जो सिबोरिक डर्मेटाइटिस से जुड़ी हैं। पहले जानते हैं सिबोरिक डर्मेटाइटिस के कारण के बारे में। दोस्तों, आज तक बिल्कुल एग्जैक्ट कारण तो साइंस के पास नहीं है कि ये सिबोरिक डर्मेटाइटिस होती क्यों है, लेकिन फिर भी चार कारण नजर आते हैं जिनकी वजह से ये हो सकती है। पहला कारण है यीस्ट मेलासेजिया। दोस्तों, हमारी पूरी स्किन पर और स्कैल्प पर एक यीस्ट होती है जिसका नाम है यीस्ट मेलासेजिया। यदि ये यीस्ट मेलासेजिया सीबम यानी नेचुरल ऑयल जो हमारी सेबेशियस ग्लैंड से निकलता है उसके साथ मिल जाए तो ये सिबोरिक डर्मेटाइटिस कर देती है, जिससे इचीनेस हो सकती है, रेडनेस हो सकती है, स्कैल्प के अंदर ऑयली डेंड्रफ आ जाता है। दोस्तों, ये बहुत ही इरिटेटिंग होती है, बहुत ही परेशान करने वाली होती है। दूसरा कारण होता है सीबेशियस एक्टिविटी। जब हमारी ऑयली ग्लैंड्स, सिबोरिक ग्लैंड्स ज़्यादा एक्टिव हो जाती हैं तो उनकी एक्टिविटी की वजह से सीबम की प्रोडक्शन बढ़ जाती है। और हम सब जानते हैं कि इस सीबम के अंदर कोलेस्ट्रॉल होता है, ट्राइग्लिसराइड्स होते हैं, फैटी एसिड्स होते हैं, ईस्टर्स होते हैं, और ये सारे के सारे जब यीस्ट से मिलते हैं, यीस्ट मेलासेजिया से मिलते हैं तो इन्फ्लामेशन करते हैं, रेडनेस कर देते हैं, ऑयली डेंड्रफ कर देते हैं, जिसे हम सिबोरिक डर्मेटाइटिस कहते हैं। तीसरा कारण है इम्यूनोलॉजिकल। जब हमारे शरीर की इम्यूनिटी कम हो जाती है, जैसे बहुत सारी बीमारियों में, एचआईवी में यानी एड्स में और बहुत सारे ऑटोइम्यून डिसऑर्डर्स के अंदर, तब ये पैदा हो सकती है। और चौथा कारण है पेशेंट सुसेप्टेबिलिटी। जब हम ज़्यादा ऑयली स्पाइसी खाते हैं, लाइफस्टाइल का ध्यान नहीं रखते हैं, ज़्यादा तनाव में रहते हैं, तब पेशेंट इसके सुसेप्टेबल हो जाता है, यानी यीस्ट ज़्यादा एक्टिव हो जाती है, ऑयल ज़्यादा बनता है और ये सारी चीज़ें मिलकर पेशेंट को इस लायक बना देती हैं कि उसे सिबोरिक डर्मेटाइटिस का सामना करना पड़े। तो दोस्तों, इन चार कारणों से सिबोरिक डर्मेटाइटिस होती देखी जाती है। ये दो तरह की होती हैं। पहली होती है इन्फेंटाइल फॉर्म। इन्फेंटाइल का अर्थ यह है कि जब ये हमारी स्कैल्प पे तीन महीने तक, जब बच्चा पैदा होता है तो उसके तीन महीने बाद तक रहती हैं तो उसे इन्फेंटाइल फॉर्म होती हैं। ये सेल्फ लिमिटिंग होती हैं, यानी अपने आप ठीक हो जाती हैं। समय के हिसाब से सिबोरिक एक्टिविटी कम हो जाती है और ये ठीक हो जाती हैं। दूसरी टाइप होती है क्रोनिक अडल्ट टाइप। दोस्तों, जब ये युवाओं में होती हैं, जब टीन एज शुरू होती है, तो हमारी ऑयली ग्लैंड्स और ज़्यादा एक्टिव हो जाती हैं हार्मोनल इफेक्ट के कारण, तो उस समय ये लंबे समय तक रहती हैं, तो इसे क्रोनिक एडल्ट फॉर्म कहा जाता है। तो इस तरह से ये दो तरह की होती हैं, इन्फेंटाइल और एडल्ट। और अब बात करते हैं सिम्टम्स की। हमने पहले भी बताया है कि इसके अंदर ऑयली डेंड्रफ आ जाता है, इचीनेस होती है, रेडनेस होती है, स्किन पे इन्फ्लामेशन हो जाती है। ये उन जगहों पर होती है जहां पर ऑयली ग्लैंड्स ज़्यादा मात्रा में होती हैं, जैसे स्कैल्प में, फेस पे, अपर चेस्ट पे और बैक पे। इन जगह पर ऑयली ग्लैंड्स की संख्या ज़्यादा होती है, इसी कारण से इसी हिस्से पे ज़्यादा देखने में आती है। हालांकि ईस्ट तो हमारी पूरी बॉडी पे होता है, लेकिन ईस्ट को काम करने के लिए सीबम चाहिए, क्योंकि सीबम के अंदर जो फैटी एसिड होता है, जब वो टूटता है और सीबम के साथ मिलता है, तभी सिबोरिक डर्मेटाइटिस बनती है और इन्फ्लामेशन शुरू होती है। तो दोस्तों, ये थे सिबोरिक डर्मेटाइटिस के कारण, सिम्टम और टाइप। अगले वीडियो में यानी कल हेयर सॉल्यूशन सीरीज में हम बात करेंगे इसके ट्रीटमेंट के बारे में। आप इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।